Lovers दोस्तों को मेरा नमस्कार। मैं रऊफ खान आफरीदी कोटा राजस्थान से, और आज आपको दिखाने वाला हूँ Rajdoot का पार्ट्स कैटलॉग, जो राजको Rajdoot 175 आता था, एस्कॉर्ट का प्रोडक्शन था, उसका कैटलॉग आज हमारे पास आया है। तो इसका दिखा देता हूँ मैं आपको। और सभी लोगों से ये कहना चाहूँगा वीडियो शुरू करने से पहले कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि आपको जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। Rajdoot 175 जो गाड़ी आया करती थी तो उसका पार्ट्स का कैटलॉग पार्ट नंबर के साथ में Rajdoot कंपनी दिया करती थी सिर्फ डीलर्स को। जो कंपनी के जो डीलर हुआ करते थे, जहां पे हम लोग बाइक लेने जाया करते थे, सिर्फ ये कैटलॉग उन्हीं डीलर्स को दी जाती थी ताकि वो गाड़ी का पार्ट्स दे सकें आपको इजीली। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इसमें कंटेंट दिया हुआ है, cylinder one, cylinder two, piston, crankshaft, ये सब वगैरह सारा दिया हुआ है। फिगर नंबर वन है चेसी। अब चेसी में कितना पार्ट आता था वो सारा यहाँ पे बनाया हुआ है, उसको नंबरिंग कर किया गया। जैसे ये देखिए आप, उसके बाद में हर पार्ट का नंबर दिया है। जैसे ये पार्ट है वन नंबर, तो इसका लिखा है फ्रेम वेल्डेड, इसका पार्ट नंबर है one one five zero one zero six double zero. ठीक है, दूसरा फिगर लेते हैं हम लोग। तो फिगर नंबर दो है इसका फ्रंट फोर्क, जो अर्ल फोर्क आया करता था टेढ़ा वाला। इसमें कितने पार्ट लगा करते थे उसका सब डिटेल वाइज दिया गया है। जैसे ये पहला नंबर हो गया आपका फोर्क, दूसरा नंबर पे हो गया आपका अपर वाला नट। तो इसका क्या पार्ट नंबर था ये सब Rajdoot कंपनी दिया करती थी। फिगर नंबर तीन पर आते हैं हम, तो फिगर नंबर तीन है इसका फ्रंट शोकर। ठीक है, ये कप वाला शोकर है, उसमें spring, shocker pump, rubber bush, ये सब आया करता था। देखो लिखा हुआ है शॉक ऑब्जर्वर फ्रंट। चौथा फिगर है इसका टेलीस्कोपिक फ्रंट शोकर, जो आजकल जो स्प्लेंडर जैसा शोकर आता है उसका टेलीस्कोपिक फ्रंट शोकर कहा करते थे। ये सब लिखा हुआ है और इसका पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिगर नंबर फाइव है इसका फ्रंट व्हील। अब व्हील में क्या क्या पार्ट आया करता था, जैसे ये ड्रम हो गया, ड्रम के बाद ब्रेक शू हुआ, ब्रेक शू के बाद ब्रेक प्लेट हुआ, ब्रेक का केम हो गया, आपका टायर हो, आ, रिम रिम हो गया, ये सारा कुछ। ये डबल आ, डबल केम वाला आ, डबल केम वाला आपका आ, शू, ब्रेक शू है। अब इसमें क्या क्या आता था ये सारा डिटेल वाइज यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पे लिखा गया है। देखो washer, bushing, oil seal, wire cup, bolt with adjusting, ये सारा कुछ दिया गया है। फिगर नंबर सिक्स पे आ गया भैया इसका रियर व्हील, जो पीछे वाला व्हील है ये उसका है। यहाँ पे देखो चेन स्पॉकेट लगा हुआ है बड़ा वाला, उसका लोक वगैरह है, ड्रम है, ड्रम प्लेट है, ये सारा कुछ है, हाफ एक्सल है और इसका सारा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे यहाँ पे दिया गया है किस पार्ट नंबर का आता था। फिगर नंबर सात पर चलते हैं तो अब आ गया आपका टैंक। टैंक ये है XL T super D model वाला, जिसमें यामा जैसा टैंक केप आता था और राउंड वाला टैंक केप भी आया करता था। कुछ में प्लेट्स आता था, कुछ में प्लेट्स नहीं आता था। Super D super D XL T में साइड में क्रोम प्लेट नहीं आता था। इसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिखा हुआ है। फिगर नंबर आठ पर आते हैं। फिगर नंबर आठ है ये सुपर डी वाला टैंक, जिस पे मोनोग्राम बने हुए आते थे। आ, ये ग्राफिक्स आता था और ये बड़ा राजदूत वाला बोल्ड लेटर्स में राजदूत का मोनोग्राम आता था। इसका पूरा डिस्क्रिप्शन लिखा गया है यहाँ पे। फिगर नंबर नाइन की बात करते तो आता है चेन कवर और हाफ चेन कवर। ये है हो गया आपका ये आ, लोअर वाला, ये अपर वाला और ये हो गया आपका फुल चेन कवर। अब इसका चेन गार्ड का पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिखा गया है। फिगर नंबर टेन है आपका फ्रंट मड गार्ड। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि बहुत मोटी बुक है और पूरा गियर बॉक्स वगैरह, तो वीडियो को मैं आपको यही बोलूँगा कि आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। अब आ गया आपका figure number eleven front mud guard, ये एक्सएल टी वाला क्रोम वाला जो मड गार्ड आता था। फिगर नंबर ट्वेल्व पे ये रियर मड गार्ड, इसका सारा जो भी पार्ट आता था उसका सारा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिखा गया है। ये हुआ एक्सएल टी वाला मडगार्ड, जो क्रोम मडगार्ड आता था एक्सएल टी और super D R D three fifty में। आर डी थ्री फिफ्टी में थोड़ा सा डिफरेंट आता था, लेकिन लोग सुपर डी एक्सएल टी का लगा लिया करते थे। आपका फिगर नंबर चौदह, इसके अंदर जो ये रियर मडगार्ड दिया गया है, ये आप देख रहे हो, ये प्लास्टिक का आता था राजदूत एस मॉडल में और सुपर डी मॉडल में आगे की साइड में, तो ये उसका है कैटलॉग। अब चलते हैं फिगर नंबर पंद्रह पे। ये आ गए आपके साइड वाले प्लेट्स जो चेसी में लगते थे, उसका भी पूरा जितना भी पार्ट्स लगता था वो सबका यहाँ पे दिया गया है। अब आ गया है आपका एक्सएल टी वाला साइड कवर। ये नॉर्मल पॉइंट और इलेक्ट्रॉनिक वाला साइड कवर है, जो जिसपे यहाँ पे मोनोग्राम आता था राजदूत का। ये ये बना हुआ है देखिए मोनोग्राम, नंबर वन मोनोग्राम और ये राजदूत नेम प्लेट। फिगर नंबर सोलह पर है राजदूत का एक्सएल टी सुपर डी का साइड कवर। फिगर नंबर सिक्सटीन पे है एक्सएल टी का लेफ्ट हैंड वाला साइड कवर, जिसपे XL T R D one seventy five का मोनोग्राम आता था।
आगे चलते हैं, फिगर नंबर 17 पे आया है पॉइंट वाला filter box, air filter box. इस ये फिल्टर बॉक्स हो गया, ये रबर हो गया, ये एयर फिल्टर है, आगे पीछे का रबर वाशर है, फिर उसका बॉक्स का ढक्कन है, लॉक है और कार्बोरेटर का रबर है और कार्बोरेटर के रबर को रोकने के लिए जो पिन आ, पिन आता है वो है। अब फिगर नंबर 18 पे आते हैं, ये हो गया आपका सुपर डी वाला एयर फिल्टर बॉक्स। ये सुपर डी में इस टाइप इस टाइप का एयर फिल्टर आता था। Rajdoot नॉर्मली पॉइंट और इलेक्ट्रॉनिक मॉडल में इस टाइप का एयर फिल्टर आता था। तो इसका पूरा डिस्क्रिप्शन पार्ट नंबर के साथ में यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। फिगर नंबर 19 पे आया है आपका टूल बॉक्स। ये टूल बॉक्स है पॉइंट और इलेक्ट्रॉनिक मॉडल के लिए। ये टूल बॉक्स है आपका super D XL T model के लिए। ये लोहे में आता था, ये प्लास्टिक में आता था। फिगर नंबर 20 पे आया है टूल किट। Rajdoot कंपनी हर गाड़ी के साथ में एक टूल किट दिया करती थी। उसमें एक स्पैनर होता था प्लग खोलने के लिए, एक स्क्रू ड्राइवर होता था, एक टॉमी बॉर होता था, एक आ, ये तीन स्पैनर हुआ करते थे, एक पाउच हुआ करता था। फिगर नंबर 21 पर है आपका बैटरी होल्डर। ये बैटरी वाली गाड़ी में आया करता था, जो नॉर्मली Rajdoot एस वगैरह होती थी उसके अंदर आता था। पॉइंट मॉडल में अर्ली सेवेंटीज से पहले जो गाड़ियाँ आया करती थी उसमें सिक्स वोल्ट की बैटरी आती थी और जो टू थाउजेंड के बाद में जो गाड़ियाँ आई उसमें बारह वोल्ट की बैटरी आती थी। फिगर नंबर ट्वेंटी पे है आपका ब्रेक पेडल रियर व्हील के लिए, जो जिससे हम ब्रेक को प्रेस करते हैं पेडल को तो रियर व्हील पे जाके ब्रेक लगता है, ठीक है। इसका भी पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया गया है, क्या क्या लगता है और कौन कौन सा पार्ट आता था, पार्ट के नंबर के साथ में पूरा डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। फिगर नंबर 23 पे है आपका मैन स्टैंड। अब मैन स्टैंड आपको कैसे लगाना है वो सारा इसके अंदर समझाया गया है पार्ट नंबर के साथ में। फिगर नंबर 24 पर है आपका साइलेंसर। ये साइलेंसर के अंदर क्या क्या कंपोनेंट आते थे, जैसे ये एक साइलेंसर का पैकिंग है, उसके बाद में एक नट है, फिर बेंड पाइप है, फिर बेंड पाइप के ऊपर का जो नट है ये आपका हेड में लग जाता है। बेंड पाइप और साइलेंसर को जोड़ने वाला ये क्लिप है, ये नट है, उसके बाद में ये ग्लैंड डोरी है, फिर साइलेंसर है, फिर आपका साइलेंसर का फ्लूट है। ये सारा कुछ है, इसमें सारा फिगर आउट किया गया है डिस्क्रिप्शन में कि क्या क्या नट लगता था और क्या क्या इसमें लगाया जाता था, ठीक है। आगे चलते हैं फिगर नंबर 25 की तरफ। फिगर नंबर 25 है आपका रियर शोकर। Rajdoot के अंदर रियर पीछे वाला शोकर, ये कप टाइप शोकर है, इसमें आपका स्प्रिंग टाइप भी शोकर आया करता था। तो ये सब सेम ही होता था दोनों का, खाली यहाँ पे इस इस कप की जगह पे यहाँ पे Rajdoot ने बाद में स्प्रिंग दे दिया था। अब फिगर नंबर 26 आ गया है आपका स्विंग फोर्क, जो पीछे का जो झूला जिसको बोलते हैं वो आया है। इसका पार्ट नंबर वगैरह सब कुछ इसमें दिया गया है।
फिगर नंबर ट्वेंटी सेवन पर चलते हैं, हैंडल बार। अब हैंडल बार में क्या क्या पार्ट लगता था वो सारा इसमें पूरा दिया गया है। ये देखिए आप, आपका हैंडल बार में क्या क्या लगना है। हैंडल बार का पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ दिया गया है। यहाँ पे फोटो के जरिए समझाया गया है। यहाँ पे पार्ट नंबर और आ, कितने नंबर पे कौन सा पार्ट लगेगा। जैसे फर्स्ट नंबर पे हो गया आपका पूरा हैंडल, सेकंड नंबर पे है आपका ये एक आ, वाशर, ठीक है, ये पूरा समझाया गया है। उसके बाद में आपका आया है मीटर, स्पीडोमीटर, ठीक है, इसमें जो जो पार्ट लगता था वो पूरा समझाया है। Rajdoot जो कंपनी था पूरा एक एक पार्ट का कैटलॉग बना कर देता था। मैकेनिक लोग को नहीं मिलता था ये ये सिर्फ डीलर लोगों को ही मिलता था। फिगर नंबर ट्वेंटी नाइन पर है, ये पॉइंट वाला मीटर है, ये इलेक्ट्रॉनिक वाला मीटर है जो स्क्वायर टाइप में आता था, ये राउंड शेप में आता था जो डूम के अंदर फिट होता था। ये एक्स्ट्रा यहाँ पे प्लेट आता था तो हैंडल के जस्ट ऊपर में यहाँ होता था, यहाँ स्विच होता था। फिगर नंबर ट्वेंटी नाइन ये हो गया है आपका। फिगर नंबर थर्टी पे आया है आपका हेडलाइट। ये है पॉइंट मॉडल के लिए हेडलाइट, ये पूरा राउंड शेप का डूम, ये इसका सील बीम रिंग, फिर आपका रिफ्लेक्टर, रिफ्लेक्टर के लिए ग्लास के लिए ये आपका रबर, उसके बाद में ग्लास भी है इसके अंदर, ये ग्लास लगा हुआ है यहाँ पे। उसके बाद में बल्ब, होल्डर, ये सारा कुछ इसमें दिया गया है। ये है फिगर नंबर थर्टी वन, ये हेडलाइट है सुपर डी एक्सएल टी का। ये प्लास्टिक का बॉक्स हुआ, फिर होल्डर, बल्ब, रिफ्लेक्टर और आगे का स्टील वाला रिम। फिगर नंबर थर्टी टू की तरफ चलते हैं तो ये हो गई आपकी पॉइंट मॉडल वाली टेल लाइट। और इस टेल लाइट में कितने कंपोनेंट थे, कितने पार्ट थे, वो सारा कुछ यहाँ समझाया गया है। फिगर नंबर थर्टी थ्री पर है आपका सुपर डी एक्सएल टी का टेल लाइट। उसमें क्या क्या पार्ट्स लगता था ये सारा कुछ यहाँ बताया गया है। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है भाई, लेकिन पूरा देखें आप। ये टेल लाइट हुआ आपका इलेक्ट्रॉनिक मॉडल का। इलेक्ट्रॉनिक मॉडल में ये वाला ग्लास आया करता था, पॉइंट मॉडल में ये वाला ग्लास आता था। उसके बाद में ये टेल लाइट है आपका Rajdoot एस मॉडल का, जो लास्ट का मॉडल आया था स्प्लेंडर जैसा, उसका टेल लाइट है ये। उस टेल लाइट में क्या क्या पार्ट्स लगते थे ये सारा कुछ यहाँ बताया गया है। फिगर नंबर थर्टी सिक्स पे है आ गए आपके इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, जो एसी वाली गाड़ी आती थी बारह वोल्ट। इसके अंदर आपका सॉरी सिक्स वोल्ट और बारह वोल्ट दोनों का है ये। इसके अंदर देखो ये आपका बोतल कोयल है, इसमें से एक तार प्लग पे जाता है। उसके बाद में ये आपका इंडिकेटर स्विच है, ये हॉर्न है। सातवें नंबर पे आपका फ्लैशर है।
ठीक है, ये वायरिंग किट है पूरा। ये आपका नेल की वाला स्विच है। ये इलेक्ट्रॉनिक मॉडल का दो तार वाला, चार वाला तार वाला, सिक्स तार वाला स्विच है। ये इंडिकेटर स्विच है ये, और ये भी पॉइंट मॉडल के इंडिकेटर स्विच है। ये सारा कुछ इसमें डिस्क्रिप्शन पे पूरा समझाया गया है। ये देखो जंक्शन बॉक्स है, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट क्या क्या Rajdoot में आता था ये पूरा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन वाइज और पार्ट नंबर वाइज समझाया गया है। फिगर नंबर थर्टी सेवन पे ये भी इक्विपमेंट है बैटरी वाले मॉडल का, जिसमें ये देखो बैटरी बनी हुई है। ये देखिए इसमें क्या क्या आता था। ये Rajdoot 139 मॉडल में ही आया है। इसमें ये जो मॉडल लिखा हुआ है 123, 115, 138, 223, 1 215, 238, 147, 139, ये सिर्फ डीलर ही समझ सकता था, बाकी मैकेनिक को भी नहीं समझ में आता था। और जिनको ज़्यादा जानकारी है वही लोग इसको समझ पाएंगे। ये 139 जो है ये Rajdoot एस मॉडल का मॉडल नंबर है। Rajdoot एस मॉडल में ही बैटरी आई थी सिर्फ। उसके बाद में आ गया आपका फिगर नंबर 38, ये हो गया आपका इंडिकेटर। अब इंडिकेटर में क्या पार्ट्स आए थे वो पूरा यहाँ पे देखिए, पूरा 18 पार्ट्स आते थे, ये पूरा यहाँ पे समझाया गया। इंडिकेटर 1 हो गया। इंडिकेटर 2 जो राउंड शेप का पॉइंट मॉडल में आता था। उसके बाद में engine complete figure number 39 ये हो गया। फिगर नंबर 40 पे है पूरा कंप्लीट इंजन। इंजन के अंदर ये पॉइंट मॉडल का इंजन है राउंड शेप वाला, ये पूरा राउंड शेप है। बीच में यहाँ पे नट होता था ऑयल, ऑयल के लिए, ऑयलिंग ऑयल डालने के लिए, ठीक है। अब इंजन में क्या क्या आता था ये पूरा समझाया गया है फिगर नंबर 41 पे। ये पॉइंट मॉडल का है जिसमें राउंड शेप का आ, सिलेंडर आता था, राउंड शेप का आपका हेड आता था। फिगर नंबर 42 पे सिलेंडर है सुपर डी एक्सएल टी का, इसमें ये एल्यूमिनियम का सिलेंडर आता था। ये आपका बीड़ का सिलेंडर होता था, ये आपका एल्यूमिनियम का सिलेंडर होता था। ये, ये super D XL T model में आता था। फोर गियर Rajdoot पे भी यही आया था। ये हो गया आपका PISTON. अब PISTON में कितना पार्ट होता है देखो, ये दो रिंग होता है, एक PISTON होता है, एक गजन पिन होता है और दो लोक होते हैं। फिगर नंबर 44 पे बात करते हैं क्रैंक की। अब क्रैंक के अंदर क्या क्या पार्ट लगते हैं वो सारा कुछ यहाँ पे क्रैंक शाफ्ट में डिस्क्रिप्शन पे पूरा समझाया गया है। फिगर नंबर 45 पे आते हैं तो इंजन का जो क्रैंक केस है उसके अंदर कौन सा पार्ट कहाँ पे लोकेटेड है ये सारा समझाया गया है। और उसके बाद में ये पूरा दिया गया है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पे कि आप, आप चाहो तो इस पीडीएफ को देखकर, इस बुक को देखकर अपना इंजन घर पर बना सकते हो, क्योंकि किस नंबर पे कौन सा पार्ट लगा हुआ है वो सारा कुछ इसमें समझाया गया है। जैसे आपका फर्स्ट नंबर पे ये क्रैंक केस हो गया तो दूसरे नंबर पे आपको ये स्क्रू लगाना है, तीसरे नंबर पे ये लगाना है, चौथे नंबर पे आपको ये वाला स्क्रू लगाना है, पांचवें नंबर पे आपको ये एक छोटा सा वाशर लगाना है, छठे नंबर पे स्क्रू लगाना है, सातवें नंबर पे ये क्लच समोसा लगाना है।
आठवें नंबर पे ये रबर लगाना है, नौवें नंबर पे ये छोटा नंबर रबर लगाना है, दसवें नंबर पे ये आपको ये वाला केसिंग लगाना है। ये सारा कुछ समझाया गया है और डिस्क्रिप्शन में भी पूरा लिखा गया है। फिगर नंबर 46 की बात करते हैं तो आ गए आपके क्रैंक केस कवर, ये क्लच कवर, मैग्नेट कवर जो दोनों होते हैं वो आ गए। फिगर नंबर 47 पे ये है इलेक्ट्रॉनिक वाली में इलेक्ट्रॉनिक वाली गाड़ी और सुपर डी वाली, सुपर डी और एक्सएल डी के कवर्स। ये तो एक तो हो गया आपका मैग्नेट कवर, ये मैग्नेट कवर, ये आपका क्लच कवर जहाँ पे ऑयल रहता है। फिगर नंबर 48 पर भी Rajdoot 175 जो इलेक्ट्रॉनिक मॉडल आया था, देखिए इस पे इलेक्ट्रॉनिक लिखा हुआ है, ये इलेक्ट्रॉनिक मॉडल का है। फिगर नंबर 49 पर है आपका magnet coil dynamo magnet normal वाला, जो पॉइंट मॉडल में आती थी, ठीक है। ये देखिए ये पॉइंट बना हुआ है यहाँ पे, सोलहवें नंबर पे पॉइंट लोकेटेड है, ठीक है। ये सब कुछ आता था। जैसे ये 27 नंबर पे जो लिखा हुआ है ये आपका है कोयल असेंबली चार्जिंग, ये 27 नंबर पर है कोयल असेंबली चार्जिंग, ये पॉइंट मॉडल का है। फिगर नंबर 50 पे जाते हैं हम तो ये आ गया आपका सीडीआई वाला मैग्नेट जो इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी में आता था, ठीक है। इसमें पॉइंट नहीं आता था, इसके अंदर ये एक पिकअप कोयल आती थी। अब पिकअप कोयल कहाँ है? ये पिकअप कोयल है ग्यारहवें नंबर की, ये देखिए ये ग्यारह नंबर पे मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। पल्सर कोयल असेंबली, पल्सर का मतलब पिकअप पिकअप कोयल भी होता है, जैसे पल्सर का पिकअप बहुत हाई है तो इसलिए इसको उसको पल्सर बोलते हैं। फिगर नंबर, आवाज़ में थोड़ी सी मेरी मिस्टेक है क्योंकि मुझे ज़ुकाम है अभी, तो इसलिए मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ क्योंकि एक भाई ने मुझे बोला है कि वीडियो शूट करो भैया। ये है आपका dynamo magnet third high power वाला, ये ये मैग्नेट आता था आपका सुपर डी और एक्सल टी में। इसका चार्ज मैग्नेट जो पावर था वो बहुत हाई होता था। इसमें ये सिर्फ दो होल आते थे और इन मैग्नेट्स में चार होल आते थे। इस मैग्नेट के अंदर इस मैग्नेट के अंदर आपको पॉइंट सेटिंग करने के लिए दो होल अलग से बड़े दिए जाते थे। फिगर नंबर फोर्टी नाइन है आपका पॉइंट मॉडल वाला, फिगर नंबर फिफ्टी है आपका इलेक्ट्रॉनिक मॉडल वाला, फिगर नंबर फिफ्टी वन है आपका एक्सल टी सुपर डी वाला। अब बात करते हैं हम Rajdoot कार्बोरेटर की। तो नॉर्मली जितनी भी Rajdoot गाड़ियां आई सब में कार्बोरेटर सेम आया था। कार्बोरेटर में Rajdoot ने कोई चेंज नहीं किया था। तो ये कार्बोरेटर हो गया आपका। कार्बोरेटर के अंदर कितने कंपोनेंट लगे हुए हैं ये सारा कुछ यहाँ पे बताया गया है और डिस्क्रिप्शन में पूरा पार्ट का सब कुछ दिया गया है कि एक नंबर पे क्या है। एक नंबर पे आपका पूरा कार्बोरेटर है, कार्बोरेटर असेंबली। दूसरे नंबर पे कैप है, तो दूसरा नंबर हम देख लेते हैं, ये दूसरा नंबर कैप का हो गया। तीसरे नंबर पे आपका, ये तीसरे नंबर पे केबल एडजस्टेड थ्रोटल है, जहां से आपका रेस का वायर जाता है।
Figure number 53, clutch normal, normal clutch जो आपका इलेक्ट्रॉनिक मॉडल में आया, पॉइंट मॉडल में आया, ये सारा कुछ दिया गया है कि कितनी क्लच प्लेट्स लगती हैं, ये सारा कुछ है। ये है आपका क्लच फूजी, इसको बॉश क्लच भी बोलते हैं हम लोग। तो इसके अंदर में आ, फ़र्क क्या होता था वो मैं आपको समझाता हूँ। इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये आठ नक्के वाली क्लच प्लेट लगती थी। ये फोर गियर गाड़ी में भी आया, सुपर डी में भी आया और एक्सल टी में भी आया। ये ये जो क्लच प्लेट्स हैं इसके अंदर देखिए, आप ध्यान से देखिएगा, एक दो तीन चार पाँच और छः, ये छः नक्के वाली क्लच प्लेट लगती थी। ये आता था आपका नॉर्मल वाली गाड़ी में जो पॉइंट और इलेक्ट्रॉनिक मॉडल होती थी। ये जो क्लच क्लच बेल आया, ये क्लच बेल आया आपका बॉश क्लच बेल या फूजी क्लच बेल इसको बोलते थे। ये आपका आया super D, XL T, XL T और फोर गियर में। फिगर नंबर 55 की बात करते हैं हम। इसमें लिखा गया है, दिखाया गया है मेन शाफ्ट, Rajdoot के इंजन के अंदर मेन शाफ्ट कैसे काम करता है वो है। फिगर नंबर 56 पर है आपका ले शाफ्ट, जिसके अंदर ये गियर्स वगैरह लगते हैं। इसमें भी गियर लगते हैं। मेन शाफ्ट भी आपका फ्रंट का स्पॉकेट को घुमाती है, ये फ्रंट स्पॉकेट है उसी को घुमाती है। फिगर नंबर 57 पर है आपका स्पीड चेंज मैकेनिज्म, यानी कि गियर बॉक्स कैसे काम करता है आपका, वो सारा मैकेनिज्म इसमें समझाया गया है। कहाँ कहाँ पे कौन सा पार्ट लोकेटेड है वो बताया गया है और पार्ट का पूरा डिस्क्रिप्शन इसमें दिया गया है। फिगर नंबर 58 में है आपका किक स्टार्टर। किक लगाने के लिए इंजन में क्या क्या कंपोनेंट लगा होता था वो सारा बताया गया है। जैसे ये पहले एक वाशर, दूसरे नंबर पे किक स्प्रिंग, तीसरे नंबर पे किक रेचेट, चौथे नंबर पे आपकी किक की शाफ्ट, पांचवें नंबर पे एक वाशर, छठे नंबर पे आपका ये सारा किक का किक का लीवर, ये सारा कुछ, ये रबर, ये पूरा किक का लीवर, ये सारा कुछ इसमें बताया गया है। सैडल, सैडल का मतलब सीट। अब ये सीट कौन सी है ये मैं बताता हूँ आपको। ये है सीट इलेक्ट्रॉनिक मॉडल की, जिसमें ये यहाँ पे ये साइड से ऐसे खुल जाया करती थी बॉक्स की तरह। ये है इसका लॉक, ये ये लॉक आपको आर डी थ्री फिफ्टी में भी दिखाई देगा और इलेक्ट्रॉनिक मॉडल में भी दिखाई देगा। सैडल टू यानी सीट है दूसरी वाली, ये दूसरे नंबर की सीट है आपकी XL T super D model की, जिसके पीछे काउल आया करती थी। ये प्लास्टिक का टेल लैम्प के ऊपर ये काउल आया करता था और ये सीट इस तरह की आया करती थी। ये पूरा इसमें समझाया गया कि किस किस तरह से सीट आती थी और कहाँ पे क्या लिखा होता था, ठीक है। फिगर नंबर 61 की बात करते हैं तो कैरियर तक का भी इसमें समझाया गया है कि कैरियर कैसा आता था, ठीक है। ये कैरियर है, रियर जो लगेज कैरियर आता था। फिगर नंबर 62 की बात करते हैं तो यहाँ पे बताया गया है कि एसेसरीज Rajdoot के साथ क्या आती थी, एक लेग गार्ड, एक आपका साड़ी गार्ड, एक आपका साइड स्टैंड और एक आपका रियर व्यू मिरर। ये चार चार आइटम एसेसरीज में आया करते थे।
फिर, फिर हमारा वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है, क्योंकि इससे आगे कुछ भी नहीं है, खाली है, ठीक है। और आप सब लोगों से यही कहूँगा कि ये जो पार्ट्स का कैटलॉग है, ये अगर किसी भाई को चाहिए तो मुझे व्हाट्सअप कर दे मेरे नंबर पे। लिंक व्हाट्सअप का नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। जिस भी भाई को चाहिए उसका मुझे सिर्फ आ, इसका एक जेरोक्स करवाने का चार्ज और मुझे शिपिंग का चार्ज चाहिए, बाकी पार्ट्स का कैटलॉग का मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए। तो जिस किसी भाई को चाहिए Rajdoot के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए वो मुझे संपर्क कर सकते हैं मेरे नंबर पर जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और आप लोगों से यही गुजारिश करूंगा कि मेरे chennal को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें ताकि Rajdoot के इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। Thank you, thank you for watching.